स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel fantasy Doordarshan official के ऊपर। बात करेंगे fan code E C S T ten Malta के बारे में, जिसमें आज हमें American University of Malta Royal Striker के साथ में खेलती नजर आएगी। गाइस बहुत ही रिस्की मुकाबला रहेगा, मेगा लीग जरूर पचासी लाख की खेली जाएगी, बट मुकाबला बहुत ही रिस्की रहेगा क्योंकि दोनों टीमों का हेड टू हेड कोई स्टेटस नहीं है। साथ में प्लेइंग इलेवन में क्या चेंजेस होंगे ये अभी तक कंफर्म नहीं है। अगर गाइस आप कंफर्म इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो टॉस के आफ्टर मैं आपको दूंगा टेलीग्राम चैनल के ऊपर। तो किसी भाई ने अगर ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम पर आप मुझे ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। और साथ में किसी भाई का अगर लगातार dream11 में लॉस हो रहा है तो भाई मैं बोलूँगा कि आप Real11 पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो भाई ये Real11 का एप्लीकेशन है, इंडिया की बहुत ही ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, जिसके ब्रांड एम्बेसडर हैं गाइस गौतम गंभीर। और पहली बार आपको विजिट करने पर जहां पर दो हज़ार रुपये का कैश बोनस मिलेगा मेरा रेफर कोड लगाने पर, SANDEEP11 आप कैपिटल में मेरा रेफर कोड ट्राई कीजिएगा। साथ में गाइस अभी आप फ्री में भी काफ़ी सारी लीग्स आजकल ज्वाइनिंग कर पाएंगे और अगर आपका लॉस हो जाता है तो हंड्रेड परसेंट आपका कैश बैक होगा मेरा रेफर कोड लगाने पर, ये ध्यान जरूर रखिएगा। जितना लगाएंगे उतना वापस होगा। अगर विनिंग करते हैं तो भाई ट्रिपल विनिंग होगी। अगर गौतम गंभीर को किसी लीग में हराते हैं तो डबल विनिंग होगी। इसके अलावा अगर कोई बड़ी मेगा लीग खेलते हैं तो आपको दस गुना ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा और कम इन्वेस्टमेंट में हाई प्रॉफिट रहेगा आपके लिए। तो अगर आप रिस्की खेलना चाहते हैं तो गाइस रिस्की मुकाबले जहां पर जरूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि अगर आपका लॉस हो भी जाता है तब भी आपको कैश बैक कैश हंड्रेड परसेंट वापस मिलेगा। तो भाई रिस्क बिल्कुल नहीं है। तो ऐसे मुकाबले आप जहां पर ट्राई कर सकते हैं बिना रिस्क के। अगर लॉस होगा तो गाइस आपका लॉस तब भी नहीं होगा, अगर विनिंग होगी तो दस परसेंट आपको प्रॉफिट का मिलेगा। तो ये चीज़ जरूर नोटिस कीजिएगा। बाकी गाइडलाइन एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा और इस एप्लीकेशन का लिंक भी मैं नीचे छोड़ दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो भाई माल्टा का जो ग्रुप ए के मुकाबले थे वो सभी कंप्लीट हो चुके हैं। तो ये दूसरा मुकाबला रहेगा ग्रुप बी का। तो भाई जैसा कि हमने पहले ग्रुप के मुकाबलों में देखा कि चेस करना थोड़ा सा ईजी रहता था, डिफेंड करना थोड़ा सा टफ रहता था। ज़्यादातर मुकाबलों में टॉस जीतने के बाद टीम है जो चेस करने का निर्णय लेती थी और ज़्यादातर जो विकेटें हैं वो गाइस या तो पावर प्ले के बाद गिरती थी या गाइस डेथ ओवर में गिरती थी। फर्स्ट के एक से लेकर तीन जो ओवर रहते थे वो ज़्यादा प्रेफरली रहते थे बल्लेबाजों के लिए। इस एक से लेकर तीन ओवर के बीच में ज़्यादा रन आते थे और विकेटें कम गिरती थी। ये चीज़ का हम एनालाइज के दौरान जरूर माइंड में लेकर चलेंगे। बाकी मैं बोलूँगा गाइस आफ्टर टॉस आपने चेंजेस करने हैं वो अपने बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से करने हैं। जो प्लेयर ऊपर आपको खेलते नजर आएंगे उनको ज़्यादा तवज्जो दीजिएगा, ज़्यादा रिस्की बैटिंग ऑर्डर मत उठाइएगा। छः से लेकर सात का के बीच का जो बैटिंग ऑर्डर है ज़्यादा रिस्की रहेगा। तो भाई मैं बोलूँगा कि पाँच से लेकर चार, तीन और ओपनर जी आपके लिए परफेक्ट पिक रहेगा, क्योंकि इनकी बल्लेबाजी आने के ज़्यादा सार रहेंगे। मुकाबला ज़्यादा बड़ा नहीं है, माइंड में जरूर रखिएगा, बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से टीम सेट कीजिएगा।
लाइनअप पहले से अनाउंस हो चुकी हैं, तो जिसके चलते आपको टीम बनाने में बहुत आसानी रहेगी और मुझे एनालाइज करने में। तो AUM की टीम है जो गाइस लास्ट सीजन खेल चुकी है ऑलरेडी ये सीरीज, जिसमें टोटल छः टीमें थी और ये लास्ट की टीम रही थी जिसने दस मुकाबला खेला था। दस में से मात्र एक विनिंग की थी, सात मुकाबला लॉस्ट किया था, दो मुकाबला इसका ड्रॉ रहा था। आरएस की टीम अगर मैं गलत नहीं हूँ तो पहली बार हम इस श्रृंखला में खेलती नजर आएगी। AUM का परफॉर्मेंस खास नहीं रहा था, प्लेइंग इलेवन भी लगभग सभी प्लेयर आपको खेलते नजर आएंगे लास्ट सीजन के, ज़्यादा चेंजेस नहीं हुआ है प्लेइंग इलेवन में। तो भाई इसको मैंने ज़्यादा प्लेयर ट्राई नहीं किया, मात्र टॉप ऑर्डर इसका लेकर चलूँगा। ज़्यादा प्लेयर मैं RST के लेकर चलाऊँ, सात और चार का मैंने कॉम्बिनेशन रखा है। थॉमस को लेकर चलाऊँ RST की तरफ से आपको चार या पाँच नंबर पर खेलते नजर आएंगे, दोनों में से कोई एक इसका बैटिंग ऑर्डर रहेगा। प्लेयर बहुत अच्छे हैं, लास्ट पाँच मुकाबला में 115 रन लगा चुके हैं। हाईएस्ट बोले तो गाइस इन्होंने सैंतीस रन की हाईएस्ट पारी खेली है, तो प्लेयर बहुत अच्छे हैं। पहले अच्छे खासे ऑलराउंडर हुआ करते थे, ऑलराउंडर में रखा जाता था और मुझे लगता है आज एक्स्ट्रा में आपको बॉलिंग करते भी नजर आ सकते हैं। अगर एम जो भी आपको विकेट के पीछे नजर आते हैं तो भाई दोनों तरफ से आपको प्रॉफिट देंगे, बट श्योर नहीं हूँ इनकी बॉलिंग को लेकर, बट बल्लेबाज बहुत शानदार हैं तो मैं इनको लेकर चलूँगा। अगर थोड़ा सा रिस्क उठाना चाहते हैं तो पटनाकर को पिक कर सकते हैं। बाकी गाइज अगर श्योर पिक चाहते हैं तो थॉमस ही रहेंगे, पटनाकर को जीएल के लिए ट्राई कर लीजिएगा, हेड टू हेड के लिए थॉमस को ट्राई कीजिएगा। टीसा को गाइज एक्स्ट्रा फैक्टर के चलते रिस्की टीम में डाल दीजिएगा और इसके अलावा एम जॉबी भी आज रिस्की पिक के लिए शानदार पिक रहेगी। अगर अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं तो अच्छा कर सकते हैं। बाकी मुझे लगता है गाइज जॉबी का जो बैटिंग ऑर्डर है थोड़ा सा रिस्की रहने वाला है, जे छः या सात नंबर पर आपको खेलते नजर आएंगे। बैटिंग ऑर्डर चेक करते हुए जॉबी को पिक कीजिएगा और टीशा को आप रिस्की टीम में डाल सकते हैं अगर चाहो तो जीएल के लिए। हेड टू हेड में टीशा और जॉबी दोनों को वाइड कीजिएगा। तो बैटिंग सेक्शन पर आते हैं गाइस, नगारा टीम से बाहर है नागरा, तो जहां पर प्रजापति टॉप ऑर्डर में खेलते आएंगे। रहान और प्रजापति दोनों ओपनिंग कर सकते हैं। प्रजापति एक्स्ट्रा में आपको बॉलिंग भी करते नजर आएंगे, प्लेयर बहुत शानदार हैं। तो भाई बात करें अगर इसके बारे में तो प्लेयर बहुत बढ़िया है और इन्हें चेज़ करना काफ़ी अच्छा लगता है। चेज़ करते टाइम इनकी स्ट्राइक रेट एक सौ तीस से बढ़कर एक सौ पैंतीस के बीच की हो जाती है। अपनी पारी में ज़्यादा चौके और चौके लगाते हैं जिसके चलते अच्छा खासा बोनस भी आपको दिला सकते हैं। रहान भी गाइस इनके साथ टॉप ऑर्डर में पावर प्ले में खेले आएंगे। फील्डिंग एरिया के अंदर रहती है तो भाई एस भी टच हो जाता है तो ज़्यादा चांस रहते हैं चौका और छक्का लग जाने के, ये चीज़ माइंड में रखिएगा। अरोड़ा को ड्रॉप करते हुए मैंने मनी को पिक किया है, इसके खिलाफ अब्राहिम को लेकर चला हूँ। दोनों गाइस आरएस की तरफ से आपको ओपनिंग करते नजर आएंगे और दोनों ही प्लेयर ऐसे हैं गाइस, हो सकता है आपको बॉलिंग करते भी साथ में नजर आए। मनी मुझे लगता है मिडल का एक आधा ओवर फेंकते नजर आएंगे और अब्राहिम है जो फील्डिंग वो डेथ ओवर के चलते घेरे के बाहर करते हैं तो एक दो कैचेस भी अब्राहिम पकड़ लेते हैं। लास्ट पांच मुकाबला में पैंतालीस रन की हाईएस्ट पारी अब्राहिम खेल चुके हैं और मनी का बात करूं तो मनी का हाईएस्ट स्कोर है जो वो पैंतालीस आ जाता है। तो वही मिडल ऑर्डर में आपको राजू खेलते नजर आएंगे गाइस। सिलेक्शन बहुत कम है, जीएल के लिए जरूर ट्राई कीजिएगा। ये सुपर रुस्तम हो सकता है आज के मुकाबला में कम कैड में एक शानदार पिक रहेगी। अगर अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं तो आपकी रैंक में जरूर इजाफा होगा। जीएल के लिए शानदार पिक है, हेड टू हेड में ड्रॉप कर सकते हैं। तो भाई जहाँ पर बात करें ऑलराउंडर की तो कुंटाला को लेके चला हूँ, को पक्का गाइस आज के मुकाबला में सबसे इंपॉर्टेंट पिक। बल्लेबाज भी बहुत शानदार हैं अगर इन्हें मौका मिलता है, बट लोअर ऑर्डर में खेलने आते हैं, बल्लेबाजी आने के कम चांसेस हैं, बट गाइस विकेटें जरूर दो से ज़्यादा निकाल सकते हैं, ये मेरा आपसे प्रॉमिस रहेगा। डेथ के ऊपर करने आएंगे बल्लेबाज, जहाँ पर खुलकर खेलते हैं, बड़े स्ट्रोक लगाते हैं, इजीली डेथ ओवर में एक दो विकेटें गिर जाती हैं। तो भाई इसके बाद बर्गेस को लेके चलेंगे, बढ़िया पिक है, शानदार है। मैच आते आते 90 के आसपास की सिलेक्शन इनकी ऑलरेडी हो चुकी है, तो एज ए आप कैप्टन भी इन्हें ट्राई कर सकते हैं। टॉप ऑर्डर के प्लेयर रहेंगे। अगर गाइस देखा जाए तीन या चार इनका मुझे लगता है बैटिंग ऑर्डर रहेगा, इसके नीचे नहीं जाएगा, टॉप ऑर्डर में खेलते नजर आएंगे और ये आपको बिगिनिंग के ओवर करते नजर आ सकते हैं। और भाई लास्ट जो छः मुकाबला इस प्लेयर ने खेला है उसमें सतासी रन टोटल कर चुका है, लंबी पारी खेल सकता है, बड़ी परफेक्ट पिक रहेगी। जीएल में आप चाहो तो ट्राई कर सकते हैं, हेड टू हेड में ट्राई कर सकते हैं, सभी लीग के लिए इंपॉर्टेंट पिक है। थोड़ा सा रिस्क उठाओगे तो प्रशांत थॉमस को भी एक दो टीमों के लिए लगा लीजिएगा, रिस्क की टीम के लिए शरीफ अच्छी पिक रहेगी। तो बॉलिंग यूनिट में बातें हैं तो भाई जहां पर मलिक को पिक किया है बट ड्रॉप हो चुके हैं, लाइनअप से बाहर हैं, तो जेम्स को ट्राई किया है। अगर इसके बाद बात करें जरोम की। तो भाई जरोम को लेकर चलो, चार बॉलर ट्राई करेंगे, वैसे तो मत कीजिएगा क्योंकि मैं ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो जे पाटिल को मैं भाई सुजेशन दूंगा आपके लिए, अगर चार बॉलर ट्राई करते हैं या थोड़ा सा आप चेंजेस करना चाहते हैं तो पाटिल को भी पिक कर सकते हैं, गोयल को भी एक दो टीमों के लिए ट्राई कर लीजिएगा। तो कैप्टनसी में गाइस को पक्का को मैं कैप लेके चला हूँ, बीसी पर इसको ट्राई किया है। तो अगर आप जीएल खेलेंगे तो भाई जहाँ पर आप देख सकते हैं कम सिलेक्शन प्लेयर आपको इब्राहिम मिलेंगे, राहुल मिलेंगे, प्रजापति मिलेंगे। जी प्लेयर ऐसे रहेंगे जो आपके लिए जीएल में परफेक्ट पिक रहेगी। इन्हें लोग टीमें जरूर ट्राई करेंगे, कैप बनने के चांस इनके बहुत कम रहेंगे। तो भाई ये है मेरी फाइनल टीम, एक बार पॉज करके देख लीजिएगा। जो टीम मैं आपको देता हूँ खुद भी वही लगाता हूँ, हारेंगे साथ में जीतेंगे भी साथ में। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। Thank you दोस्तों।